खबर रिवा से है जहां अपनी मांगो को लेकर आंदोलन कर रहे करमचारियों ने फैक्टरी करमचारियों अधिकारियों के साथ मारपीट की है इस वार्दाप में दो दर्जन से अधिक लोग शामिल थे सुरक्षा रिकारी की शिकायत पर राकेश पटेल, रमाकान तिवारी और अनूप सिंग के साथ एक दर्जन से अधिक लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है गटना जिले के चुराटा थाना के अंतरगत नवस्ता इस्ती जेपी सिमेंट फैक्टरी की है जहां दर्जन भर से अधिक लोगों ने तोड़ फोड की है इस घटना में कर्मचारियों के साथ मारपीट की गई जिसका वीडियो शोशल मीडिया में वारल हो रहा है बताया जाता है कि आंदोलनकारी फैक्टरी के अंदर जबरन खुषने का प्रयास कर रहे थे जब सुरक्षा के कर्मचारियों ने उन्हें रोकने का प्रयास किया तो विवात कर मारपीट कर दी पर पहुची पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मामला दर्च कर जाश शुरू कर दी है आरोपियों की पहचान की जा रही है बताया जाता है कि रिटायर करनल पी एस गंगवार की शिकायत बंच और एटा पुलिस ने मामला दर्च कर लिया है वहीं घटना के संबन में नवस्ता चौकी प्रभारी S.I. अनकीता मिश्रा ने बताया कि तीन लोगों को चिनित किया गया है जबकि अने की पहचान की जा रही है वहीं वहीं है